हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एट्थ क्लास की कृषि चैप्टर का, Geography का जो कृषि चैप्टर उसका आगे का पार्ट करेंगे। आज हम बहुत ही शॉर्ट में पढ़ेंगे। तो पिछली वीडियो में हमने बताया था गहन कृषि क्या होती है, निर्वाह कृषि क्या होती है और आदिम निर्वाह कृषि क्या होती है। उसके बाद हमने चलवासी पशुचारण और स्थानांतरित कृषि के बारे में पढ़ा और आज इस वीडियो में हम करेंगे वाणिज्यिक कृषि। देखो बच्चों, वाणिज्य का मतलब क्या होता है? वाणिज्य का मतलब ही क्या होता है? व्यापार। यानी कि जो कृषि या जो उत्पादन जो है व्यापार के लिए किया जाता है उसे हम कहते हैं वाणिज्य। ठीक है, तो इसी प्रकार कृषि में जो फसलों का उत्पादन और पशुपालन जो है बाज़ार में जब विक्रय के लिए किया जाता है तो उसे हम वाणिज्यिक कृषि के रूप में मानते हैं। अधिकांश कार्य इसमें क्या होता है, मशीनों के द्वारा होता है। और वाणिज्यिक कृषि में वाणिज्य अनाज कृषि, मिश्रित कृषि और रोपण कृषि इसमें शामिल हैं। तो देखो, वाणिज्यिक अनाज कृषि क्या होती है। इसमें फसलें जो हैं वो व्यापार के उद्देश्य से उगाई जाती हैं, जैसे गेहूं है, मक्का है। इन फसलों को वैसे तो सामान्य रूप से उगाई जाती है, लेकिन जब इन फसलों को बड़े पैमाने पर उगाया जाता है तो ये होती है वाणिज्यिक अनाज कृषि। इस प्रकार कृषि उत्तर अमेरिका में, यूरोप में और एशिया में, एशिया के शीतोष्ण घास के मैदानों में की जाती हैं। ये क्षेत्र सैकड़ों हेक्टेयर के बड़े फार्मों से युक्त जो है विरल आबादी वाले होते हैं और अत्यधिक ठंड वर्धन काल को बाधित करती है और केवल एक ही फसल इसमें उगाई जा सकती है। अब है मिश्रित कृषि क्या होती है। इस कृषि का उपयोग जो है, इसमें भूमि का उपयोग भोजन व चारे की फसलें उगाने के और पशुपालन के लिए किया जाता है। यह यूरोप, पूर्वी संयुक्त राज्य अमेरिका, अर्जेंटीना, दक्षिणी पूर्वी ऑस्ट्रेलिया आदि में ये प्रचलित है। अब है बच्चों रोपण कृषि। इस पर क्वेश्चन भी आता है पेपर में कि रोपण कृषि क्या होती है। देखो, ये कृषि भी जो है वाणिज्यिक कृषि का ही एक प्रकार है। इस कृषि में जो है चाय, कहवा, काजू, रबड़ इस तरह की फसलें, एकल फसल जो है उगाई जाती है, यानी कि एक बहुत बड़े खेत में एक ही फसल को उगाया जाता है। और इस तरह की खेती में जो है बहुत ज़्यादा पूंजी की आवश्यकता होती है और जो इन खेतों से जो उत्पाद मिलते हैं उनका प्रसंस्करण भी जो है निकट ही किया जाता है, तो खेतों में ही होता है या फिर कुछ पास में ही कारखानों में किया जाता है। और इस प्रकार की कृषि में परिवहन जाल के विकास की अनिवार्यता होती है, मीन्स कि जो उत्पादन तैयार किया जाता है उन्हें उपभोक्ताओं तक और लोगों तक पहुंचाने के लिए जो है परिवहन के साधनों का यूज़ किया जाता है। वैसे तो परिवहन का प्रयोग हर प्रकार की कृषि में किया जाता है। और रोपण कृषि मुख्य रूप से उष्ण कटिबंध प्रदेशों में पाई जाती है। मलेशिया में रबड़, ब्राज़ील में कहवा और भारत और श्रीलंका में चाय की खेती इसके एग्जाम्पल हैं।
कुछ मुख्य फसलें से बढ़ती हुई जनसंख्या की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए अलग अलग प्रकार की फसलें उगाई जाती हैं। फसलें कृषि आधारित उद्योगों के लिए भी कच्चे माल की आपूर्ति करती हैं। गेहूं, चावल, मक्का और बाजरा मुख्य खाद्य फसलें हैं। जूट और कपास रेशेदार फसलें हैं। चाय और कहवा जो है मुख्य पेय फसलें हैं। अब हम एक एक करके इन सभी फसलों के बारे में पढ़ेंगे कि चावल के लिए कैसी जलवायु चाहिए, किस प्रकार की मृदा चाहिए, कितनी नमी चाहिए और ये कौन कौन से देशों में उगाया जाता है। तो देखो, जैसा कि आप इस चित्र में देख रहे हो, चावल की खेती वाला चित्र देखो, इसमें जो है आपको कुछ लोग जो है चावल की मूंजी जो है उगाते हुए नज़र आएंगे। ये जो चावल जो है विश्व की मुख्य खाद्य फसल है, यानी कि लगभग संसार विश्व के सभी देशों में खाया जाता है। और चावल के लिए उच्च तापमान चाहिए, अधिक आर्द्रता एवं वर्षा की आवश्यकता होती है। और यह फसल चीका युक्त जलोढ़ मृदा, जिसमें जल रोकने की क्षमता होती है, यह वह मृदा इसके लिए सबसे ज़्यादा बढ़िया रहती है। चावल जो है वो चीन में सबसे ज़्यादा उगाया जाता है। इसके बाद भारत, जापान, श्रीलंका और मिस्र में चावल उगाया जाता है। और इसके लिए जलवायु दशाओं में जैसे पश्चिम बंगाल, बांग्लादेश में एक वर्ष में दो से तीन फसलें भी उगाई जाती हैं। इसके बाद नेक्स्ट फसल है आपकी गेहूं। गेहूं के जो कि मुख्य रूप से आपका पंजाब, हरियाणा में तो बहुत ज़्यादा मात्रा में उगाया जाता है। गेहूं के वर्धन काल में मध्य तापमान एवं वर्षा और शस्य कर्तन फसलों की कटाई के समय तेज़ धूप की आवश्यकता होती है। तो बच्चों, आपको जैसा कि पता होगा कि आप लोग भी हरियाणा में ही हो कि हरियाणा में जो है अक्टूबर नवंबर के समय जो है गेहूं बोया जाता है और मार्च अप्रैल के समय इसे काट लिया जाता है, जबकि तेज़ धूप हो जाती है। तो इस प्रकार जो है इसका विकास सुअपवाहित दोमट मृदा में सबसे अच्छा होता है। और गेहूं संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा, अर्जेंटीना, रूस, ऑस्ट्रेलिया और भारत में भी विस्तृत रूप से उगाया जाता है। भारत में यह उगाया जाता है शीत ऋतु में। मिलेट मिलेट क्या होते हैं बच्चों? ये मोटे प्रकार के अनाज होते हैं और ये कम उपजाऊ मृदा और बलुई मृदा में उगाए जा सकते हैं। ये ऐसी फसल है जिसमें कम वर्षा और उच्च ताप उच्च से मध्यम तापमान तथा पर्याप्त सूर्य के प्रकाश की आवश्यकता होती है। ज्वार, बाजरा और रागी भारत के में उगाए जाते हैं और नाइजीरिया, चीन और नाइजर इसके अन्य उत्पादक देश हैं। इसके बाद हम बात करते हैं मक्का की। मक्का को जो है कॉर्न नाम से भी जाना जाता है और विश्व में इसकी विभिन्न प्रकार की रंग बिरंगी प्रजातियां पाई जाती हैं। तो भारत में तो मुख्य एक वाइट होती है और दूसरी ब्राउन सी होती है, लेकिन विश्व के अनेक देशों में ये अलग अलग प्रकार के रंगों में भी पाई जाती हैं। इसके मध इसके लिए चाहिए मध्यम तापमान, वर्षा और अधिक धूप की आवश्यकता होती है और इसे सुअपवाहित उपजाऊ मृदा की आवश्यकता होती है। मक्का उत्तर अमेरिका, ब्राज़ील, चीन, रूस, कनाडा, भारत और मैक्सिको में उगाई जाती है।
कपास, इसकी वृद्धि के लिए उच्च तापमान, हल्की वर्षा, दो से से दो सौ दस पाला रहित दिन और तेज़ चमकीली धूप की आवश्यकता होती है। और यह काली और जलोढ़ मृदा में ज़्यादा उगती है, यानी कि ज़्यादा पैदावार देती है। और चीन, संयुक्त राज्य अमेरिका, भारत, पाकिस्तान, ब्राज़ील और मिस्र कपास के अग्रणी उत्पादक हैं। और यह सूती वस्त्र उद्योग के लिए एक महत्वपूर्ण कच्चा माल है। तो हमारे यहाँ जो है महाराष्ट्र में जो है गुजरात, महाराष्ट्र, यहाँ पर जो है कपास अधिक उगाया जाता है। बाकी भारत के अन्य भागों में भी इसे उगाया जाता है। पटसन, जिसको कि सुनहरा रेशा कहते हैं, ये आपका क्वेश्चन भी आता है पेपर में कि पटसन जो है सुनहरा रेशा कौन से फसल को कहा जाता है, तो उसका होगा आंसर पटसन। यह जलोढ़ मृदा के अच्छे में अच्छे ढंग से विकसित होती है और इसमें उच्च तापमान, भारी वर्षा और आर्द्र जलवायु की आवश्यकता होती है। यह फसल उष्णकटिबंध क्षेत्रों में उगाई जाती है। भारत और बांग्लादेश पटसन के अग्रणी उत्पादक है, मीन्स बांग्लादेश और भारत में अधिक पटसन उगाया जाता है। नेक्स्ट है हमारा कॉफ़ी, जो कि एक पेय फसल है। इसके लिए गर्म एवं आर्द्र जलवायु और सुअपवाहित दोमट मृदा की आवश्यकता होती है। और इस फसल की वृद्धि के लिए पर्वतीय ढाल अधिक उपयुक्त होती है। और ब्राज़ील काफ़ी की एक अग्रणी उत्पादक है और इसके पश्चात कोलंबिया और भारत है। जबकि इसके बारे में तो एक कहानी प्रचलित है कि एक व्यक्ति जो है अपनी बकरियां चराने के लिए जाता था, तो उसकी बकरियां जो है इन कॉफ़ी के पत्तों को खाकर काफ़ी एनर्जेटिक हो जाती थी, मीन्स काफ़ी उछल कूद करती थी, तो वो काफ़ी परेशान सा हो जाता था। फिर एक दिन खुद जो है उसने इनकी पौधों की फलियों को चखकर देखा, जिससे उन्हें बकरियां प्रतिदिन खाती थी, तो उसने बहुत ही उसे मज़ा आया और उसके अनुभव उसने बाद में जो है इस खोज के बारे में संसार को बताया। तो इस प्रकार जो है कॉफ़ी की खोज हुई। अब है चाय। चाय तो आप सभी जानते हैं, सभी घरों में पी जाती है। चाय बागानों में उगाई जाने वाली एक बहुत ही मशहूर पेय फसल है। इसकी कोमल पत्तियों की वृद्धि के लिए ठंडी जलवायु, वर्ष भर संवरित वितरित उच्च वर्षा की आवश्यकता होती है और इसके लिए सुअपवाहित दोमट मृदा और मंद ढाल की आवश्यकता होती है। पत्तियों को चुनने के लिए अधिक संख्या में श्रमिकों की आवश्यकता होती है। मीन्स इस तरह की कृषि, जो चाय की जो कृषि है, इसमें जो है बहुत ज़्यादा श्रम की और बहुत ज़्यादा पूंजी की आवश्यकता होती है। अब देखो कृषि के विकास के लिए सरकार क्या करती है। कृषि विकास का संबंध जो है बढ़ती हुई जनसंख्या की बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए कृषि के उत्पादन को बढ़ाने की दिशा में किए जाने वाले प्रयास हैं। यहाँ कई तरीक़ों से प्राप्त किया जाए, जैसे बोए गए क्षेत्र में विस्तार करके, बोई जाने वाली फसलों की संख्या बढ़ाकर, सिंचाई सुविधाओं में सुधार करके, उर्वरक और उपज उच्च उपज देने वाले बीजों के प्रयोग द्वारा। बच्चों इन सभी बातों को आप लोग पॉइंट में नोट करेंगे।
कृषि का मशीनीकरण भी कृषि के विकास के एक अन्य पहलू, अर्थात कृषि में जो है आधुनिक कृषि यंत्रों का इस्तेमाल करके भी हम उत्पादन को बढ़ा सकते हैं। कृषि के विकास का चरम लक्ष्य जो है हमारा, जो सबसे बड़ा लक्ष्य वो क्या है, खाद्य सुरक्षा को बढ़ाना, यानी कि इतना अनाज अवश्य पैदा करना जो हमारे देश की आवश्यकता को पूरा कर सकें। देखो, खाद्य सुरक्षा तभी रहती है जब सभी व्यक्तियों को क्रियाशील और स्वस्थ जीवन जीने के लिए आहार की आवश्यकता और प्राथमिकता के आधार पर हर समय पर्याप्त सुरक्षित और पौष्टिक खाद्य पदार्थ की सुविधा उपलब्ध हो, तो उसे कहते हैं खाद्य सुरक्षा। कृषि का विकास विश्व के विभिन्न भागों में विभिन्न गतियों से हुआ है। अधिक जनसंख्या वाले विकासशील देश अधिकतर गहन कृषि करते हैं, जबकि छोटी जोतों पर सामान्यतः जीविका उपार्जन के लिए कृषि, यानी कि केवल इतना ही उगाया जाता है कि उनके आजीविका के साधन, यानी कि उनको आजीविका के लिए अन्न मिल सके। बड़ी जोतें वाणिज्यिक कृषि के लिए बहुत उपयुक्त होती हैं, जैसे संयुक्त राज्य अमेरिका, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया। यहाँ पर जो है जोतें बहुत, यानी कि खेत जो है वो काफ़ी बड़े बड़े होते हैं। अब देखो, दो तरह के फार्मों की तुलना की जाए, एक तो भारत का फार्म है, ठीक है, दूसरा संयुक्त राज्य अमेरिका। जो भारत के जो फार्म होते हैं वो कैसे होते हैं, जैसे उत्तर प्रदेश के गाज़ीपुर ज़िले में आदिलाबाद एक छोटा सा गांव है। मुन्ना लाल इस गांव का एक छोटा सा किसान है जिसके पास एक पॉइंट पाँच हेक्टेयर का एक फार्म है। उसका आवास मुख्य गांव में और वह अधिक उपज देने वाले बीजों को बाज़ार से वर्षों के एकांतर पर खरीदता है और उसकी भूमि बहुत ही उपजाऊ है और वह कम वर्ष में कम से कम दो फसलें सामान्यतः गेहूं और चावल और दालें उगाता है। किसान अपने मित्रों और बुजुर्गों के साथ सरकारी कृषि अधिकारियों से कृषि के संबंध में सलाह लेता है और वह अपने खेत की जुताई के लिए भाड़े पर ट्रैक्टर लाता है और यद्यपि उसके कुछ मित्र अभी भी बैलों से खेती करते हैं और परंपरागत विधि का प्रयोग करते हैं। समीप के खेत में एक नलकूप है जिससे वह अपने खेतों को सिंचाई करते के लिए पानी लेता है भाड़े पर। मुन्ना लाल के पास दो भैंस और कुछ मुर्गियाँ भी है। वह निकट के शहर में सहकारी भंडार में दूध बेचता है और वहाँ एक सदस्य है। सहकारी समिति उसके जानवरों के लिए चारे के प्र, के प्रकार, पशुधन के स्वास्थ्य के सुरक्षात्मक उपायों और कृत्रिम गर्भाधान के संबंध में सलाह देता है। मीन्स कहने का मतलब है कि छोटी जोत होते भी वो जो है अपनी एक्स्ट्रा कमाई जो है पशुधन से कर लेता है और वो उसमें अपने आसपास के मित्रों से और सलाह भी लेता है और सरकार से भी सलाह और सलाह और मदद लेता है। तो इसी प्रकार हम संयुक्त राज्य अमेरिका के एक फार्म को देखते हैं तो उसमें क्या होता है कि फार्म जो है बहुत बड़े बड़े होते हैं, जबकि भारतीय फार्म उनकी तुलना में छोटे होते हैं। और प्राकृतिक प्रारूप रूप से देखा जाए तो 250 हेक्टेयर का अमेरिका, संयुक्त राज्य अमेरिका का फार्म होता है और जिसमें वो मक्का, सोयाबीन, चुकंदर उगाई जाने वाली फसलें हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका के मध्य पश्चिम में स्थित आयोवा राज्य के किसान जो हॉर्न हॉर्न के पास 300 हेक्टेयर भूमि है, वह अपने खेत में मक्का जब तब उगाता है जब वह आश्वस्त हो कि मृदा और जल संसाधन इस फसल की आवश्यकता को पूरा कर देंगे। फसल को नुकसान पहुंचाने वाले पीड़कों पर नियंत्रण के लिए पर्याप्त उपाय किए जाते हैं। समय समय पर वह मृदा के नमूनों का परीक्षण भी करता है।
और इसके लिए पर्याप्त पोषक है या नहीं है, ये सारी जानकारी भी वो लेता है। यानी कि कहने का मतलब है कि उनकी जो कृषि होती है बहुत ही आधुनिक तरीके से होती है और हर चीज़ की जांच पड़ताल करके ही कृषि की जाती है। जैसे अभी देखा कि वो हर कुछ टाइम बाद वो अपनी मिट्टी की पोषकता की जांच कराता है कि उसमें कितने पोषक तत्व हैं, कितनी उसे खाद चाहिए। तो उसका कंप्यूटर भी, उसका कंप्यूटर उपग्रह से जुड़ा हुआ है जो उसे उसके खेत की यथार्थ तस्वीर भी देता है। यह रासायनिक उर्वरक और पीड़कनाशकों को आवश्यकता अनुसार प्रयोग करने में उसकी मदद करता है। वह ट्रैक्टरों से बीज बोने की मशीनों और सम समतलक संयुक्त हार्वेस्टर और थ्रेसर का उपयोग कृषि संबंधी विविध संक्रियाओं में करता है। अनाज स्वचालित अन्न भंडार में संचित किए जाते हैं अथवा बाजार के अभिकरणों में भेजे जाते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका में किसान एक व्यवसाय की तरह काम करता है, न कि एक खेती हर किसान की तरह। जबकि भारत में अब कृषि काफ़ी विकसित होती जा रही है। देखो यहाँ पर हमने देखा कि किस प्रकार जो भारत का किसान भी जो है वो खेती में अब आधुनिक तरीकों को अपनाता जा रहा है और सरकार भी उसे भंडारण की सुविधा भी देती है। हालांकि अधिकांश किसानों के पास वो सुविधा नहीं होती, लेकिन अब जब अब लेकिन अब काफ़ी कुछ सरकार ने इनके लिए किया है और आगे भी सरकार काफ़ी कुछ करती रहेगी। तो बच्चों, हमने देखा कि किस प्रकार कृषि जो एक व्यावसायिक कृषि बनती है और कैसे लोग जो है इससे अब फ़ायदा उठाने लगे हैं। और हमने पढ़ा कि एक संयुक्त राज्य अमेरिका में रहने वाला किसान और एक भारत में रहने वाले किसान में किस प्रकार जो है उनमें अंतर पाया जाता है खेती करने के तरीकों में। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। Thank you.